तो welcome है दोस्तों। देखिए Garhwa जिला की ओर से कुछ पदों पे भर्ती आई हुई है, चलिए देखते हैं। और यहाँ पे सैलरी भी है, लेकिन आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट पे ये भर्ती है, ठीक है। तो 30,000 पे है पहली वाली पे, दूसरे पे 20,000 है, फिर 25,000 है, फिर 25,000 है, फिर 10,000 है, ठीक है। देखते हैं, 3 पोस्ट है, एक में सिक्योरिटी गार्ड में 3 पोस्ट है, बहुउद्देशीय सहायक में आपके 3 पोस्ट है जिसको MTS बोल सकते हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपके 1 पोस्ट है, फिर काउंसलर में आपके 1 पोस्ट है, case worker में 1 पोस्ट है और केंद्र सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटर यानी कि केंद्र प्रशासक में 1 पोस्ट है। अब चलिए देख लेते हैं क्या क्वालिफिकेशन है और ये क्या भर्ती है, क्या बोला जा रहा है। देखिए समाहरणालय Garhwa यानी कि Garhwa जिला की ओर से वैकेंसी है। one stop center Garhwa में विभिन्न पदों के लिए यह विज्ञापन आया हुआ है, ठीक है। देखिए महिला एवं बाल विकास जो मंत्रालय है भारत सरकार का, उसमें एक ही छत के नीचे ये सारी सुविधाएं दी जाएं, ठीक है, इसीलिए ये वैकेंसी निकाली गई है। अब देखते हैं तो यहाँ पे विभिन्न पद हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं पोस्ट नंबर 1। इसमें आपको केंद्र प्रशासक यानी कि इसमें केवल महिला को लिया जाएगा, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन की पोस्ट है, केवल और केवल एक पोस्ट है, कोई भी आदमी अप्लाई कर पाएगा, ठीक है, झारखंड से होना चाहिए। यहाँ पे बोला गया है कि शैक्षणिक योग्यता किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से सामाजिक कार्य यानी कि सोशल वर्क में आपका जो है PG की डिग्री, पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, जिसे आप लोग MA, MCom या MSc बोल सकते हैं। किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से विधि या फिर लॉ में डिग्री होनी चाहिए, ठीक है, सोशल वर्क या फिर लॉ में डिग्री होनी चाहिए। इसके साथ ही आपको प्राइवेट या सरकारी संस्थान में 5 साल का अगर एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर पाएंगे, या फिर अगर आप काउंसलर के रूप में कहीं पर 1 साल भी कार्य कर चुके हैं, ठीक है, तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी आपको 30,000 रुपये दिया जाएगा। अभी तो 1 साल के लिए है, लेकिन हो सकता है आपका जो है यहाँ जो पीरियड है, टाइमिंग, कॉन्ट्रैक्ट, वह अगले साल रिन्यूअल कर दिया जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं फिर case worker, इसमें 3 पद है, जनरल से 2 सीट है और अनुसूचित जनजाति से 1 सीट है, ठीक है, सॉरी अनुसूचित जाति से 1 सीट है। तो देख लेते हैं, यह भी केवल महिलाओं के लिए है। इसमें बोला गया है कि शैक्षणिक योग्यता किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से सोशल वर्क यानी कि सामाजिक कार्य में, सोशल वर्क में पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, PG की डिग्री, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक होना चाहिए, ठीक है, या फिर किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय में लॉ की डिग्री, कानून की डिग्री होनी चाहिए, विधि की डिग्री होनी चाहिए, या फिर सोशल वर्क में ग्रेजुएशन होना चाहिए, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन। इसके साथ ही आपको जो है 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इसी फील्ड में, ठीक है, किसी भी सरकारी या प्राइवेट इंस्टीट्यूट से परियोजना में महिला के विरुद्ध हिंसा जैसे मुद्दों पर 3 साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है किसी भी NGO का, NGO में अगर आप काम कर चुके हैं तो यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। 20,000 रुपये पर मंथ आपको सैलरी दिया जाएगा। आगे देखते हैं काउंसलर की वैकेंसी है, परामर्शदाता की। इसमें केवल महिलाओं के लिए है, एक पद है, ठीक है, जनरल से है। 25,000 रुपये आपको सैलरी दिया जाएगा। यहाँ पे बोला गया है कि किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से सामाजिक कार्य यानी कि सोशल वर्क या फिर क्लिनिकल साइकोलॉजी में आपको पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। साथ ही बोला गया है कि आपके पास 3 साल का प्राइवेट या सरकारी इंस्टीट्यूट से एक्सपीरियंस होना चाहिए इसी फील्ड में, ठीक है। चौथी पोस्ट देखते हैं तो यहाँ पे बोला गया है आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IT sector की केवल और केवल महिला और पुरुष दोनों के लिए है, ठीक है, कोई भी आदमी अप्लाई कर सकता है। इसमें बोला गया है कि किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कंप्यूटर विज्ञान यानी कि कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी IT sector, ठीक है, सूचना प्रौद्योगिकी में आपको ग्रेजुएशन करना है। साथ ही बोला गया है कि प्राइवेट या फिर आपका गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इसी फील्ड में, और सैलरी आपको 25,000 रुपये यहाँ पे दिया जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं MTS की वैकेंसी, ठीक है। MTS में आपको केवल और केवल महिलाओं की आवश्यकता है, 3 पद है, जनरल से 2 है और अनुसूचित जाति से 1 सीट है। यहाँ पे देखिए तो शैक्षणिक योग्यता बोला गया है कि किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से matric pass, simply matric pass है। और यहाँ पे आवश्यक कार्य अनुभव बोला गया है कि प्राइवेट या गवर्नमेंट सेक्टर से 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। सैलरी आपको 10,000 रुपये दिया जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं तो सिक्योरिटी गार्ड की वैकेंसी है, इसमें टोटल 3 सीटें हैं। बोला गया है कि कुल जनरल से 2 सीटें हैं, महिला पुरुष दोनों के लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है, और अनुसूचित जाति से 1 सीट है, ठीक है। मैट्रिक पास मांगा गया है, साथ ही 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। किसी भी प्राइवेट या गवर्नमेंट जगह पे आप सिक्योरिटी गार्ड का काम कर चुके हैं तो अप्लाई कर पाएंगे। 10,000 रुपये आपको यहाँ पे शुरुआत में दिया जाएगा, ठीक है। ये सभी शुरुआती सैलरी है और आगे कितना मिलेगा ये चीज़ यहाँ पे नहीं बोला गया है। फॉर्म कैसे अप्लाई करना है तो ऑनलाइन अप्लाई करना है, अभी मैं आपको इसी वीडियो में दिखा दूंगा, ठीक है। और आपको यहाँ पे सारी चीज़ें बता देता हूँ। ये आपका हो गया। हाँ, लास्ट डेट की बात कर लेते हैं। लास्ट डेट आपका 13 जुलाई 2023 तक आप इस फॉर्म को भर पाएंगे, ठीक है। और फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे कोई फ़ी वगैरह की बात तो नहीं की गई है। हाँ, उम्र की बात कर लेते हैं। उम्र की गणना जो है आपकी 4 जनवरी 2021 के अनुसार किया जाएगा, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे देख लेते हैं, कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड रांची के संकल्प संख्या 19 दिनांक 4 के आलोक में सभी पदों के आवेदन के लिए अधिकतम आयु सीमा निम्न होगी। तो देखिए यहाँ पे बोला गया है कि आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिक से अधिक की बात करें तो आपको 35 साल होना चाहिए जनरल से, OBC से 37 साल, ST SC हैं तो आपको 40 साल, और कोई भी महिला है जनरल या फिर OBC से तो 38 साल तक अप्लाई कर पाएंगे। और दिव्यांग के लिए इधर दिया गया है डेट बहुत है, ठीक है। अब देख लेते हैं तो यहाँ पे देखिए इनका साइन है सब, और ये सब आपका जो है इंटरव्यू होगा।
या क्या होगा आपको फ़ोन करके बता दिया जाएगा, ठीक है। जो भी होगा, इंटरव्यू होगा या फिर एग्ज़ाम होगा, फ़ोन करके आपको बता दिया जाएगा। यहाँ पे एक चीज़ बोला गया है कि मान लीजिए दो कैंडिडेट का मार्क्स समान आ जाता है, ठीक है। मान लीजिए दो कैंडिडेट का मार्क्स 98 98 आ जाता है, दो कैंडिडेट हैं, एक है मान लीजिए आपका रांची से और एक है मान लीजिए गढ़वा से। तो ऐसे कंडीशन में गढ़वा का जो कैंडिडेट होगा इसको ज़्यादा वरीयता दिया जाएगा, पहले लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि यह होम डिस्ट्रिक्ट का पड़ता है, ठीक है। इसलिए गढ़वा जिला के लोगों के लिए यह ज़्यादा आरक्षण दे सकते हैं, हम लोग बोल सकता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं अब आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे पहले अपना गूगल खोल लीजिएगा, क्रोम ब्राउज़र, ठीक है, डाटा ऑन कर लीजिए। अब देखिए आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में इसका PDF का लिंक मिल जाएगा और ये जो वेबसाइट देख रहे हैं इस वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डायरेक्ट इस वेबसाइट के लिंक पे आ जाना है और मैं दिखा रहा हूँ इस तरह से ऊपर उठाइएगा और यहाँ पे देखिए लिखा है one stop centre Garhwa, last date 13 जुलाई 2023, ठीक है। इस पर यहाँ पे देखिए अप्लाई का ऑप्शन दिया हुआ है, इसका लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग डायरेक्ट इस लिंक पे आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अप्लाई का जो ऑप्शन देख रहे हैं इस अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। या फिर मैं डायरेक्टली आपको यहाँ का लिंक दे सकता हूँ, डायरेक्टली हम यहाँ का लिंक दे देंगे रजिस्टर, ठीक है। आपको डायरेक्टली यहाँ का लिंक दे देंगे इस रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे, डायरेक्ट यहाँ से आप आ जाइएगा, उतना जाने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन में आएंगे, ठीक है। यहाँ पे लिंक दूंगा मैं, फिर से मैं बता दूँ कि ये मैं रजिस्ट्रेशन का लिंक दे दूँगा डायरेक्ट। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना नाम देना होगा, ठीक है। यहाँ पर अपना नाम लिखिएगा, पूरा नाम कैपिटल में, फिर अपना मोबाइल नंबर दीजिएगा, ठीक है, और आपका मोबाइल नंबर ही आपका पासवर्ड हो जाएगा। ईमेल आईडी दीजिएगा, फिर से ईमेल आईडी को दो बार टाइप, एक ही बार है, हाँ, ईमेल आईडी को देना है। फिर यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ कैसे सेलेक्ट कीजिएगा वो मैं बता दे रहा हूँ। जैसे कि किसी का 1/1/2001 है तो यहाँ पे सबसे पहले ईयर को सेलेक्ट करने के लिए ये देखिए 2023 यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। तो इस पर क्लिक करना है और आपके सामने आ जाएगा ये, और यहाँ से आपको ईयर सेलेक्ट कर लेना है, वर्ष, जैसे 2001 सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे मान लीजिए, अरे यार यहाँ पे तुरंत दबाइएगा, ईयर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब जो मान लीजिए किसी का जो है फरवरी मंथ में है तो यहाँ पे जून है भाई, फरवरी करने के लिए आप लोग इधर क्लिक करेंगे और इधर से आपका बढ़ेगा, ठीक है। तो इधर आपका जून, मई, अप्रैल इस तरह से हो जाएगा और इधर से आपका बढ़ेगा मार्च। फिर जिस डेट को है, मान लीजिए किसी को 5 मई 2022 को जन्म है तो 5 पे हम लोग क्लिक करेंगे। मैं डेमो बता रहा हूँ, ठीक है, ऐसे तो 5 मई का कोई भी नहीं होगा, 22 का ये इस तरह से आपका आ जाएगा, ठीक है। फिर देख लेते हैं, तो यहाँ पे अपना एड्रेस देना है। एड्रेस में आप अपना विलेज दीजिएगा, फिर पोस्ट दीजिएगा, फिर अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम दीजिएगा, village, post, police station, district और पिन कोड, बस इतना ही देना है। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड देख रहे हैं ये प्रत्येक बार अलग अलग आएगा कैप्चा कोड। इस कैप्चा कोड को आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। उसके बाद सबमिट का जो ऑप्शन देख रहे हैं ये ऑरेंज कलर का, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने दिखा रहा हूँ, ये इस टाइप से आएगा। स्क्रीनशॉट उसका ले लेना है रजिस्ट्रेशन नंबर का, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लेना है रजिस्ट्रेशन नंबर का, SMS नहीं आएगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपका हरा हरा कलर में रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा हुआ, उसको लेना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर का स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको फिर से ये जो ऑप्शन दिख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। 3 डॉट्स आपको दिख रहा होगा ये वाला, बस इसी ब्लैक वाले पे क्लिक करेंगे, ये आपका ऑरेंज कलर का हो जाएगा। इसको फिर जूम कीजिएगा और इधर देखिए लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा आपको, ठीक है। इस लॉगिन के ऑप्शन पे आप क्लिक करना है, ये जो लॉगिन का ऑप्शन है, ठीक है, इस लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे अब आपको लॉगिन करने के लिए बोलेगा। यहाँ पे अब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है जो अभी आपने स्क्रीनशॉट लिया है, और पासवर्ड में अपना मोबाइल नंबर दीजिएगा, ठीक है। जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो ये आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद पासवर्ड डालना है अपना मोबाइल नंबर, फिर आपको ये कैप्चा कोड जो देख रहे हैं यहाँ पे डालना है, फिर इस लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे मैं लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। अब देखिए ये आपके सामने ये इस टाइप से आपका पूरा का पूरा पेज खुल जाएगा। अब आपको पूरा फॉर्म इस तरह से भरना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको एप्लीकेशन पर्सनल डिटेल डालना है, ठीक है। फिर आपको एकेडमिक डिटेल डालना है, फिर एक्सपीरियंस डालना है, फिर टेक्निकल कुछ है तो जो भी है उसको डालते जाना है। यहाँ पे दबाएंगे तो पूरा खुल जाएगा आपको। इस तरह से सब कुछ डालते जाना है और अंत में आपका जो आएगा यहाँ पे देखिए चेक एंड अप्लाई, ठीक है, इसका मैं बता देता हूँ। चेक एंड अप्लाई पे आएंगे, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा ये वाला ऊपर वाला, यहाँ पे देख लीजिएगा one stop center Garhwa, इसको सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। अप्लाई पे क्लिक कीजिएगा इसी पे, ठीक है। तो इस तरह से पूरा हो जाएगा और अंत में आपको जो है फाइनल प्रिंट आउट का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे लास्ट वाले ऑप्शन पे पे एक्नॉलेज, ठीक है, एक्नॉलेजमेंट व्यू एंड प्रिंट, इस ऑप्शन पे आना है और आपको फाइनल प्रिंट आउट यहाँ से ले लेना है। तो पूरा प्रोसेस मैंने बता दिया है, PDF का लिंक और रजिस्ट्रेशन करने तक का लिंक सब कुछ वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आपको प्राप्त कर लेना है, ठीक है। और फ्यूचर में यह चैनल बहुत काम देगा आपको, तो सब्सक्राइब करके रख लें, बेल के आइकन को प्रेस कर दें, ठीक है। Thank you, bye.